पूरी दुनिया में जहां भारत तहलका मचा रहा है, इकोनॉमिकल सुपर पावर बन के आगे आ रहा है, वहीं भारत को गिराने के लिए क्या कोई षड्यंत्र तो नहीं हो रहा? कौन सी है वो बड़ी कॉन्स्पिरेसी, आप जानेंगे इस वीडियो के आखिर में। पर उससे पहले हम बात करेंगे Hindenburg research report की। गाइस, 24 जनवरी जब ये research report आई तो उसके बाद अडानी एंटरप्राइजेस के स्टॉक प्राइसेस तो लुढ़के ही, पर साथ साथ gautam adani जो थर्ड रिचेस्ट इन इंडिया थे वो लुढ़क के सत्रहवीं पायदान पे आ गए। He was at seventeenth position in the Forbes real time billionaire list. पर ये कैसा हुआ, एक research report से इतना कुछ कि एक थर्ड रिचेस्ट इंसान सत्रहवीं पोजीशन पे आ जाए, उसकी one of the core companies का शेयर प्राइस चार हजार रुपए से लुढ़क के हजार रुपए हो जाए। इतना रिच इंसान पर कुछ नहीं कर पा रहा, ऐसा क्यों? क्या है Hindenburg, क्या है उस रिपोर्ट में ऐसा? क्या कहीं कोई षड्यंत्र तो नहीं? कैसे एलिगेशंस हैं? क्या आपको इन्फ्लुएंसर्स, क्या आपको मीडिया चैनल्स सही बता रहे हैं या कुछ छुपा रहे हैं? सारी पोल खोल आज इस वीडियो में, और साथ साथ इस कॉन्स्पिरेसी षड्यंत्र का भी पर्दाफाश। मैं आपको बताऊंगा कि कैसे शॉर्ट सेलिंग जिसके लिए Hindenburg ने कदम उठाया और ये रिपोर्ट जारी करी, उसको मैं बड़े सिंपल शब्दों में एक एग्जांपल देके बताऊंगा। उस एग्जांपल के तीन कैरेक्टर्स को इंट्रोड्यूस करूंगा जो कि है मिस्टर लाठी, मिस्टर दर्जी और मिस्टर कमरा। सारी टेक्निकल बातें इस वीडियो में आप बड़े आराम से सिंपल भाषा में जानेंगे, और इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखना, क्योंकि आखिर तक देखोगे तो इस षड्यंत्र का दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। और उसके बाद आपको एक काम करना है, अगर आप इस देश का हित चाहते हो, अगर इस देश से प्यार करते हो और एक मासूम वेपन नहीं बनना चाहते जिसको यूज करके इंडिया को इकोनॉमिकली डाउन करने की शायद साजिश है, पर कितना सच है कितना झूठ वो तो आप इस वीडियो में जान जाएंगे, तो आगे बने रहिए इस वीडियो में। चलिए करते हैं decode Adani versus Hindenburg, the decode you can not miss. Let's go. सबसे पहले जानते हैं कि Hindenburg है क्या, इसका मॉडल क्या है, बिजनेस मॉडल क्या है। नेथन एंडरसन ने ये फर्म फाउंड करी है आ, पैसे कमाने के लिए। सिंपल है, पैसे कमाने के लिए। कई लोग इनको एक्टिविस्ट बोलना चाह रहे हैं, उनका मुंह इस वीडियो को देखने के बाद काला का काला तो हो ही जाएगा, पर मैं इनके बिजनेस मॉडल को बता देता हूं साफ शब्दों में। ये प्रॉफिट कमाते हैं पैनिक क्रिएट करके, हिस्टीरिया क्रिएट करके, शॉर्ट सेलिंग नामक टूल को यूज करके। इन्होंने बीते साल कुछ सत्रह ऐसे इनिशिएटिव्स लिए जिनमें जैसी इनकी रिपोर्ट आई तो वो कंपनी कंगाल हो गई, बर्बाद हो गई। कुछ रिपोर्ट सही थी पर कुछ रिपोर्ट्स में दम नहीं था। एक बड़ी एग्जांपल था निकोला का, जिनकी इन्होंने कमर ऐसी तोड़ी क्योंकि जो स्टॉक वैल्यूएशन है वो 90% गिर गई। ये हुआ था 2020-21 में। इसमें से एक इंटरेस्टिंग रेवलेशन वो थी जब एक ट्रक जिसको निकोला बेचना चाह रही थी, जिसने बोला कि ये ट्रक क्रूज करता है, वो दिखाया गया, रिवील करा गया कि वो एक्चुअली डाउन हिल जा रहा था। इस रिपोर्ट के आने के बाद 125 मिलियन डॉलर देने पड़े निकोला को, और फाउंडर मिल्टन को तो कन्विक्ट भी कर लिया गया। एक और दूसरा इंटरेस्टिंग टेक Hindenburg ने लिया इसी साल, जब इलॉन मस्क के साथ जब ट्विटर की लड़ाई चल रही थी तो इन्होंने लॉन्ग पोजीशन ली इलॉन मस्क के against, but the rest is history. कुछ इनके कदम सही पड़े तो कुछ इनकी रिपोर्ट्स गलत साबित हुई। टेक्नोग्लास और मैट और ब्लूम एनर्जी, जहां इस रिपोर्ट का उद्देश्य तो यह था कि गिरावट आएगी पर शेयर प्राइसेस ऊपर चले गए, तो कैसे आप ट्रस्ट करेंगे Hindenburg को?
जब उनकी हर रिपोर्ट सच नहीं होती? और कैसे बिलीव करेंगे जब उनका जो पूरा मॉडल है वो भी अनएथिकल सा लगता है? कई लोग बोलेंगे शॉर्ट सेलिंग तो stock market में एक एक्सेप्टेड टूल है, तो फिर आप क्यों बोल रहे हो कि अनएथिकल है? क्योंकि there is always a thin line of difference guys. ये समझाने के लिए पहले मैं आपको ये बताता हूं कि शॉर्ट सेलिंग होती क्या है, एक सिंपल एग्जांपल यूज करके। मान लीजिए एक इंसान है मिस्टर लाठी, वो मिस्टर कमरा के पास जाते हैं और कहते हैं भैया मुझे मिस्टर दर्जी के शेयर खरीदने, मिस्टर कमरा यहाँ स्टॉक ब्रोकर हैं और मिस्टर दर्जी हैं जिनके शेयर खरीदने मिस्टर लाठी को। तो मिस्टर लाठी मिस्टर दर्जी के दस हजार शेयर्स खरीदते हैं जिनकी वैल्यू एक हजार रुपये होती है पर शेयर। तो एक करोड़ के शेयर मिस्टर लाठी ने मिस्टर कमरा से ले लिए, अभी पैसे नहीं दिए। उन्होंने बोला कि मुझे लोन पे चाहिए तीस दिन के, मैं आपको इसके बदले में दस परसेंट दूंगा, मतलब दस लाख रुपए दूंगा। तो मिस्टर कमरा कहते हैं हाँ जी प्लीज ले जाइए शेयर, हम आपको दे देते हैं मिस्टर लाठी, बिकॉज मिस्टर लाठी करना चाहते हैं एक्चुअली एक्सपोज मिस्टर दर्जी को। तो वो क्या करते हैं, मिस्टर दर्जी के खिलाफ एक वीडियो बनाते हैं, एक रिपोर्ट निकालते हैं और अपने कुछ इन्फ्लुएंसर चैनल से उस खबर को फैला देते हैं। जैसे ही खबर आती है मार्केट में, हिस्टीरिया क्रिएट हो जाता है, पैनिक क्रिएट हो जाता है। पहले पैनिक क्रिएट होता है कैसे? बिकॉज लाठी साहब खुद ही ये शेयर्स बेच देते हैं, वो भी कम दामों पे, नौ सौ रुपए में, मतलब नब्बे लाख में एक करोड़ के शेयर बेच देते हैं। उसके बाद जो पैनिक क्रिएट होता है, हवा फैलती है, हवा बनती है, तो सारे लोग ये शेयर्स बेचना शुरू करते हैं बिकॉज लोग डर जाते हैं कि ये दस हजार शेयर कैसे बिक गए। तो उसके बाद जो रेट होता है वो गिर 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 के पांच सौ रुपये आ जाता है। जैसे पांच सौ रुपये रेट होता है तो मिस्टर लाठी अपना तुरुप का इक्का चलते हैं। वो होता है कि ये सारे शेयर दस हजार शेयर वापस खरीद लेना, वो भी पांच सौ के दाम पे, मतलब पचास लाख रुपए में वापस ये शेयर लेते हैं। और क्योंकि ये तो लोन था जो उन्होंने मिस्टर कमरा से लिया था, तो मिस्टर कमरा को ये शेयर्स भी दे देते हैं और साथ में उनके दस लाख रुपए भी दे देते हैं। एंड नाइंटी लाख माइनस सिक्सटी लाख, तीस लाख का प्रॉफिट बुक करते हैं। ये होता है शॉर्ट सेलिंग और यही कुछ किया Hindenburg ने। Hindenburg ऐसे ही काम करता है। अब एक बात बताइए, जो एक्सेप्टेड एथिकल प्रैक्टिस है शॉर्ट सेलिंग की, वो ये है कि प्रेडिक्ट करना कि आप अगर स्टॉक प्राइसेस कम जाते हैं तो आप शॉर्ट सेलिंग कर रहे हो because you are predicting, you know that company is not gonna work. But if you are making a fix, अगर आप ये मैच फिक्स कर रहे हो, मतलब आप ये पूरी तरकीब लगा के, पूरी स्ट्रैटेजी लगा के, पूरी भूमिका बना के आप ये कर रहे हो कि आप एक्चुअली मार्केट में एग्जैजरेट करके, हाइप क्रिएट करके, एजम्पशंस को लेकर इतना पैनिक और इतना हिस्टीरिया क्रिएट कर देते हो कि मार्केट में वो गिरावट आती है। Not because the company is bad और the strategy is bad, it is because आपने वो हाइप और एग्जैजरेशन बनाया है। That is where you go beyond the ethical line and the moral line. और इसलिए ही मैं बोलता हूं Hindenburg जो है ना, वो एक्टिविस्ट तो बिल्कुल नहीं है, चाहे इन्फ्लुएंसर्स एक मुखौटा पहन, एक आंख बंद करके जितना भी आपको एक घुट्टी पिलाए, Hindenburg का एकमात्र लक्ष्य है पैसा कमाना। और ये भी कहा जा रहा है कि इस वक्त जब मैं ये वीडियो बना रहा हूं तो उन्होंने ऑलरेडी शॉर्ट सेलिंग करके अडानी के केस में तो पैसा अच्छा खासा बना लिया है। पर इससे पहले कि ये बात करें कि Hindenburg की रिपोर्ट सही है या गलत है, पहले ये देखते हैं कि Hindenburg ने क्या एलिगेशंस लगाए हैं, क्योंकि एलिगेशंस की कोई बात नहीं कर रहा, हवा में सब है, हवाबाजी चल रही है social media पे। अब आते हैं एलिगेशंस पे, because I don't want you to believe me, I don't want कि हम लोग बिना डेटा, बिना रैशनल के बात करें। तो अब बात करते हैं उन एलिगेशंस की जो Hindenburg ने लगाए Adani Group पे, और देखते हैं कि करके कि कितना सच है और कितना झूठ है और क्या षड्यंत्र है और क्या नहीं। मैंने सिंप्लिसिटी के लिए गाइस इन सारे एलिगेशंस को मैंने तीन भागों में डिवाइड कर दिया है। पहला जिसमें थोड़ा बिजनेस और टेक्निकलिटीज इन्वॉल्व है, दूसरा जिसमें एग्जैजरेशन है, हाइप है, और तीसरा जिसमें अजम्पशंस लिए गए हैं। और एक एक करके Adani Group का क्या रिस्पॉन्स है और एक एक करके मैं अपने काउंटर्स और अपना रैशनल दूंगा कि क्या मुझे सही लग रहा है और क्या गलत लग रहा है। तो चलिए शुरू करते हैं, पर इससे पहले हम इन एलिगेशंस पे जाएं, इससे पहले कि दूध का दूध और पानी का पानी हो जाए, आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना, शेयर ज़रूर करना और कमेंट ज़रूर करना कि ऐसे वीडियोस और ऐसे कौन से और टॉपिक्स हैं जिस पे आपको मेरे से वीडियो चाहिए। अगर आप इसे सीखना चाहते हैं, मेरे 20 साल के कॉर्पोरेट एक्सपीरियंस, 5 साल के यूट्यूब एक्सपीरियंस से सीखना चाहते हैं, तो आप ये लिंक नीचे है मेरा मेंटरशिप प्रोग्राम देख सकते हैं, आप फ्री में ज्वाइन कर सकते हैं अगर आपको लगे कि आपको इन कॉन्सेप्ट्स के बारे में सीखना है। Do check that link out. अब आगे चलते हैं। सबसे पहले मैं आता हूँ हाइप और एग्जैजरेशन बेस्ड, बिकॉज वो बहुत इंटरेस्टिंग है और आपको पता चलेगा कि कैसे Hindenburg एग्जैजरेट कर रहा है, पर आपसे ये बात कोई कह नहीं रहा क्योंकि शायद दिमाग के घोड़े नहीं चलते, लोगों को बस ब्रेकिंग ब्रेकिंग करना होता है। तो पहला एलिगेशन इस कैटेगरी में Hindenburg ने जो लगाया वो ये है कि अडानी जी की जो फैमिली मेंबर्स हैं उनको प्रमोट किया जाता है इस कंपनी में इन स्पाइट ऑफ एलिगेशंस। तो मैं दो एग्जांपल साइट करूंगा जो Hindenburg ने अपनी रिपोर्ट में दिए हैं। राजेश अडानी जो gautam adani के छोटे भाई हैं, उनको डीआरआई ने एक डायमंड स्कीम में 2004-5 में एक्यूज किया था, उसके बाद उनको अरेस्ट भी किया था दो बार। तो Hindenburg कहता है तो क्यों फिर Adani Group का उनको एमडी बनाया। दूसरा एग्जांपल देते हैं वो समीर वोरा का, जो अडानी के ब्रदर इन लॉ हैं, उनको भी डीआरआई ने डायमंड ट्रेडिंग स्कैम में एक्यूज किया था। Hindenburg बोलता है फिर उनको भी आपने क्यों प्रमोट किया एज अ एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर, वो भी क्रिटिकल डिवीजन जो ऑस्ट्रेलिया की है अडानी की, उसमें क्या ये नेपोटिज्म है?
शुक्रिया।
So Hindenburg is actually talking about nepotism, जो बॉलीवुड को भी लेट हुआ। तो वो कहना है ये बिजनेस में नेपोटिज्म नहीं चलना चाहिए in spite of these allegations and accuses. तो Adani Group का जो सिंपल रिप्लाई है, जिसको Hindenburg कह रहा है कि कोई रिप्लाई नहीं है, Adani Group ने बाकायदा ही रिप्लाई दिया है इस एलिगेशन का कि ये सारे जो केसेस हैं वो पुराने हैं, क्लोज हो चुके हैं और उनकी फेवर में इनका रिजल्ट आया, कोई भी कन्विक्ट नहीं हुआ है। तो क्या Hindenburg ये कह रहा है कि अगर किसी को भी एक्यूज किया जाए, किसी को भी ये बोल दिया जाए कि तुम गलत हो, तो उसको कंपनी में कोई रोल नहीं देना चाहिए, उसको प्रमोट नहीं करना चाहिए। तो मेरा इसमें काउंटर ऑफ व्यू ये है कि क्या Hindenburg इंडियन जुडिशरी सिस्टम और कोर्ट्स पे सवाल उठा रहा है? क्योंकि अगर उनको बाइज्जत बलि कर दिया गया है और इनमें से most of the cases are 20 years old, Hindenburg यहाँ करने की कोशिश क्या कर रहा है? एग्जैजरेट और हाइप बनाने की कोशिश कर रहा है, isn't it? And is it ethical? No, it is not. अब आते हैं दूसरे एलिगेशन पे इस कैटेगरी में कि Adani Group के बहुत सारे सीएफओज, 8 सीएफओज ने रिजाइन कर दिया है और वो छोड़ के चले गए हैं। इतने सारे सीएफओ छोड़ के जा रहे हैं, कुछ ना कुछ तो दिया प्रॉब्लम है। तो यहां Adani Group का रिस्पॉन्स ये है कि Hindenburg ने अपनी रिसर्च अच्छे ढंग से नहीं करी, क्योंकि 4 सीएफओज जो उनकी लिस्ट में हैं वो अभी भी Adani Group के साथ काम कर रहे हैं। इनफैक्ट वो लार्जर रोल्स पे काम कर रहे हैं, जो कि एक नॉर्मल स्ट्रेटेजिक और हायरार्किकल मूवमेंट है। इनफैक्ट इसी लिस्ट में दो लोग ऐसे भी हैं जो कि एंटरप्रेन्योरियल वेंचर्स की वजह से, अपने करियर की वजह से छोड़ के गए और Adani Group उनको सपोर्ट करता है, विच इज अगेन नॉर्मल। तो अगर ऐसा है तो Hindenburg या कहना क्या चाहता है? क्या उन्होंने अपनी रिसर्च पूरी करी है? नहीं। क्या वो हाइप क्रिएट करना चाहते थे, एग्जैजरेट कर रहे हैं या नहीं? हाँ। तो क्या ये एथिकल है? नहीं। और ये सब कुछ Adani Group ने हमेशा डिस्क्लोज किया रेगुलेटर्स को भी और शेयर होल्डर्स को, चाहे ये रेजिग्नेशंस हो और चाहे जितने भी एक्विजिशंस की बात हुई पहले पॉइंट में। तो अगर सब कुछ डिस्क्लोज्ड है, पब्लिक डोमेन में है, तो फिर Hindenburg पॉइंट आउट क्या करना चाह रहा है? वो बस एक हाइप क्रिएट करना चाह रहा है। Third and the most funny amongst every other point in Hindenburg report, उन्होंने बोला है कि इनका जो ऑडिटर है वो बड़ा छोटा सा है, जिसका नाम है शाह ढंडारिया। इनमें चार पार्टनर्स हैं और बस ग्यारह एम्प्लॉइज हैं, बहुत छोटा साइज है। और ये अडानी एंटरप्राइजेस और अडानी गैस का मेन इंडिपेंडेंट ऑडिटर है। <laughs> एक बात बताइए मुझे Hindenburg भैया, आपको क्या पता है कि राफेल नडाल जब वो फ्रेंच ओपन जीता था तो उसकी एज क्या थी? 19 इयर्स, 2005। क्या आपको पता है जब मार्क जुकरबर्ग ने फेसबुक बनाया था उसकी एज क्या थी? 19 इयर्स, 2004। Hindenburg ने अपनी रिपोर्ट में यह बोला है कि जो पार्टनर्स हैं उनमें से तीन पार्टनर्स की एज ट्वेंटीज में है, which is a joke because another fact, 12 years की एज में प्रज्ञानानंदा एक चेस ग्रैंड मास्टर बने थे। अभी 17 की एज में उन्होंने मैग्नस कार्लसन को तीसरी बार डिफीट किया है, who is the world champion in the crypto cup. तो आप क्या कहना चाह रहे हैं? क्या कहना चाह रहे हैं? अगर कोई सर्टिफाइड ऑडिटर है, रेगुलेटरी बॉडी से सर्टिफाइड है, सारे कंप्लायंस फॉलो करके एक फर्म बना के काम कर रहा है, because Hindenburg wants to create hype, तो एक पॉइंट टू बी नोटेड है। Adani Group का रिस्पॉन्स ये है कि ये जो ऑडिटर्स हैं Shah Dhandari, number one, they are certified and they are capable, that's why they have been given this responsibility. Second, ये भी सब कुछ डिस्क्लोज्ड है शेयर होल्डर्स के साथ और रेगुलेटर्स के साथ। And if that is true then Hindenburg, what is that you are pointing out? जबकि आपकी खुद की फर्म में पांच लोग हैं, तो जब आप अडानी के खिलाफ इतनी बड़ी research report बना सकते हो बस पांच एम्प्लॉइज के साथ, तो क्या शाह ढंडारिया ग्यारह एम्प्लॉइज और चार पार्टनर्स के साथ इंडिपेंडेंटली ऑडिट नहीं कर सकता? Hindenburg को इतनी जल्दी थी, इतना इरेस्पॉन्सिबली, इतना डिस्टर्बिंगली उन्होंने ये चीज किया कि शाह ढंडारिया और ऐसे बहुत सारे लोगों की जो प्राइवेट इंफॉर्मेशन है, including the pictures, including the government IDs, उन्होंने सब कुछ पब्लिक कर दिया है और उनकी जो प्राइवेसी है, उनकी सेफ्टी पे एक सवाल खड़ा कर दिया है। जबकि आज के social media के जमाने में उनको पता है कि इन लोगों से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, इनको भी हो सकता है चोर बोल दिया जाए। तो क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी Hindenburg लेता है? Hindenburg का कोई इस पर रिप्लाई नहीं है। पर आपको क्या लगता है ये क्वेश्चंस Hindenburg से पूछने चाहिए? Yes, the links are in the description for all the tweets that I will be making starting today, and I will be asking these questions to Hindenburg, and I want each one of you please in links को जाके पढ़ना, इन ट्वीट्स को जाके पढ़ना और शेयर करना। अब आते हैं दूसरी कैटेगरी की एलिगेशन पे, जो कि एजम्पशन बेस्ड एलिगेशन। उसमें मैं एक बड़े एलिगेशन की बात करूंगा जो है स्टॉक manipulation, जिसमें बताया जा रहा है कि जो Adani Group है उन्होंने अपने फैमिली मेंबर्स के थ्रू या, या अपनी manipulation के थ्रू कुछ शेल कंपनीज बनाई हैं, जो कि मॉरिशस में है, जो कि यूएई में है, जो कि कैरिबियन आइलैंड्स में है, और वहां से उन्होंने जो स्टेक है उसको 75% से बढ़ा दिया है। As per SEBI rules you can not have more stake than 75% अगर आपकी कंपनी पब्लिकली लिस्टेड है। पर उन्होंने बोला कि इन शेल कंपनीज के थ्रू वो मनी लॉन्ड्रिंग कर रहे हैं, वो करप्शन कर रहे हैं, वो अनएथिकल स्टॉक मैनिपुलेशन कर रहे हैं, प्राइसेस को बढ़ा रहे हैं, क्योंकि जब शेल कंपनीज के थ्रू एक्वायर करते हैं फंड्स को तो प्राइस इंक्रीज होता है, और प्राइस इंक्रीज होता है साथ साथ उनका स्टेक बढ़ता है। तो एग्जाम्पल मॉन्टेसोरा का देते हैं। मॉन्टेसोरा एक ऐसी कंपनी है जिन्होंने अपने पूरे पोर्टफोलियो में अराउंड 99% तक Adani Group में इन्वेस्ट किया हुआ है। और उन्होंने कनेक्शन जो निकाला है Hindenburg की रिपोर्ट में, वो ये निकाला है कि जो मॉन्टेसोरा के जो सीईओ हैं, उनका जो पार्टनर है जतिन मेहता, के जो बेटा है उसकी शादी हुई है gautam adani के ब्रदर की बेटी से। बड़ा फिल्मी है, अगेन नेपोटिज्म एंड रॉक्स। तो कहीं ना कहीं ये जो रिपोर्ट है Hindenburg की वो फोरेंसिक फाइनेंशियल research report कम लग रही है और नेपोटिज्म रिपोर्ट ज्यादा लग रही है। तो जो Adani Group का रिस्पॉन्स है इस मामले में वो ये है, they don't have a control कि कौन उनके शेयर्स खरीदता है और कौन उसमें ट्रेड करता है, and none of these parties actually are the promoters of Adani Group, which is true, which is a fact. अब आते हैं टेक्निकल कैटेगरी पे, जिसमें दो पॉइंट्स के बारे में बात करूंगा जो कि मेन एलिगेशंस हैं Hindenburg के। और पहले बात करते हैं करंट रेशियो की, because that is simpler to understand. Guys इसको ऐसे समझिए, my Apple laptop Max M one chip 3 lakh का है, तो अगर उसको मैं लोन पे खरीदता हूं जिसकी एक महीने की किश्त 1 लाख रुपए है, और मेरा जो एड रेवेन्यू है यूट्यूब से वो 2 लाख रुपए है, और जो मेरे एक्सपेंसेस हैं टू रन माई ऑपरेशंस वो भी 1 लाख के हैं, तो जो मेरे करंट एसेट्स हैं जो मेरे पास है और जो करंट लाइबिलिटीज है जो मुझे देना है उसका आइडियल रेशियो 1 होता है, और इस केस में 1 ही है, राइट। बट आफ्टर 3 मंथ्स क्या होगा, जब ये 3 लाख की किश्त पूरी हो जाएगी तो ये रेशो बढ़ के वन इज टू वन से टू इज टू वन हो जाएगा, क्योंकि मेरी इनकम 2 लाख होगी पर मेरे एक्सपेंसेस बस 1 लाख के रह जाएंगे। तो इस बात को, इस एग्जाम्पल को समझ लेना। और बिजनेस टर्मिनोलॉजी में if you guys are entrepreneurs और या आपने समझा हो या आपने पढ़ाई करी हो तो आपको पता है कि current ratios not always to start with will be always 1. It takes time and it is your strategy. How do you want to deal with borrowing and lending to create inroads and expand your business? So there are a lot of levers why you also tend to not have a current ratio which is greater than 1. अब Hindenburg के एलिगेशन पे आते हैं। उन्होंने एलिगेशन ये लगाया कि most of the companies of Adani Group, उनका जो, जो करंट रेशियो है वो लेस देन 1 है। पर वो भूल जाते हैं, वो करंट रेशियो की बात कर रहे हैं पर ये बात नहीं कर रहे कि क्या वो स्ट्रैटेजी, वो लैपटॉप खरीदना जो है वो क्या बिजनेस को एक्सपैंड करना नहीं है, क्या वो ज़्यादा कंटेंट डिलीवर करना नहीं है, क्या वो 2 लाख की जो इनकम है उसको बढ़ा के 4 लाख या 6 लाख करना नहीं है, क्या वो ऐसा नहीं है कि आप किसी और कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहते हो, किसी और रेवेन्यू स्ट्रीम को क्रिएट करना चाहते हो और उसके लिए वो लैपटॉप जरूरी है। तो क्या आप at a moment of time in a short span ये जज कर लेंगे बिजनेस की हेल्थ को इस रेशो से, या आप over a period of time एक पैटर्न को देखेंगे? तो जब पैटर्न को देखेंगे तो आप पाएंगे कि जिस रेट पे Adani Group का डेट बढ़ रहा है उस रेट से कई ज्यादा डबल रेट पे उनके प्रॉफिट्स ग्रो कर रहे हैं, उनका ईबीटा ग्रो कर रहा है, which is profit before tax. और यही Adani Group अपने रिस्पॉन्स में Hindenburg को बोलते हैं। Those ratios and those figures are in front of you.
और अब आते हैं फिनाले पे, the most important allegation by Hindenburg. तो इससे पहले हम इस बारे में बात करें, एक चीज तो फैक्ट है कि पिछले तीन साल में Adani Group की जो नेटवर्थ है वो 20 बिलियन डॉलर से 120 बिलियन डॉलर हो गई, मतलब 100 बिलियन डॉलर बस लास्ट थ्री इयर्स में। और इसी स्टॉक प्राइस को सर्ज को एक्सप्लेन करते हुए Hindenburg बोलते हैं कि ये हुआ है शेयर प्लेजिंग की वजह से, ये हुआ है Adani Group की फ्रॉडुलेंट डेट स्ट्रैटेजी से, मैनिपुलेटेड डेट स्ट्रैटेजी से। पहले मैं आपको बताता हूं ये डेट स्ट्रैटेजी क्या है, किस चीज की बात कर रहे हैं। तो मान लीजिए peepoye नेटवर्क के पास एक कॉन्ट्रैक्ट है, 100 करोड़ का एक कॉन्ट्रैक्ट मिला है एक रियलिटी शो प्रोड्यूस करने का, और peepoye नेटवर्क की तीन कंपनीज हैं, सब्सिडरी कंपनीज, जो कि भी लिस्टेड नहीं है। जो peepoye नेटवर्क है वो लिस्टेड है, पर हमारी मार्केट कैपिटलाइजेशन इतनी भी नहीं कि हम इतना फंडिंग रेस कर पाएं जिससे हम ये 100 करोड़ का रियलिटी शो बना पाएं। तो Peepoye education, Peepoye social content and Peepoye services, ये तीन कंपनीज हैं जो लिस्ट नहीं है। अब मान लो हम लिस्ट कर देते हैं इनको, peepoye एजुकेशन बहुत बड़ी कंपनी बन जाती है, हमारी ब्रांड की वजह से, हमारी सेल्स एंड मार्केटिंग की वजह से, हमारी हाइप की वजह से इनकी मार्केट कैपिटलाइजेशन बहुत बढ़ जाती है, और हमारा जो स्टेक है उसके हिसाब से अब हम जो peepoye सर्विसेज है या peepoye एजुकेशन जो है उसको यूज करके हम फंड्स रेज करना शुरू कर देते हैं, बिकॉज हमारी मार्केट कैपिटलाइजेशन peepoye एजुकेशन और peepoye सर्विसेज से ज्यादा है, बहुत ज्यादा है, करीबन 500 करोड़ है। तो उन शेयर्स को हम प्लेज करके उनके अगेंस्ट हम बैंक से लोन ले सकते हैं, उनको यूज कर सकते हैं peepoye नेटवर्क के अंडर और रियलिटी शो बना सकते हैं। तो ये बड़ा ओवर सिंप्लीफाई करके मैंने आपको बताया। ऐसे ही सिमिलर ऑब्जर्वेशन Hindenburg का है Adani Group के अगेंस्ट, जिसमें उन्होंने कई एग्जांपल्स कोट किए जहां Adani Group की एक कंपनी ने दूसरी कंपनी को, मतलब अगर आप माता पिता हो और आपका एक जो बच्चा है वो, वो गरीब है बेचारा और उसका बिजनेस नहीं चल रहा, तो आपने भाई अपनी बेटी को बोला कि भाई उसको फंड ट्रांसफर कर दो। बेटी ने कहा ठीक है पापा मैं दे देती हूँ भैया को, भैया का करियर बन जाएगा। तो ऐसे Adani Group ने किया। उससे क्या होता है, जो भैया है छोटा जिसका काम नहीं चल रहा था उसको बड़ा टेंडर मिल गया, क्योंकि अब फंड आ गए तो टेंडर मिल गया। तो जब भी कभी भी फैमिली में कोई भी बच्चा दुखी है, संकट में है, तो उसका संकट विमोचन करने शेयर प्लेजिंग टेक्निक आ जाती है, डेट स्ट्रैटेजी आ जाती है, और ये Adani Group में हो रहा है। बट द पॉइंट इज, जो इंसिडेंट्स Hindenburg ने हाईलाइट किए हैं वो 2014-15 के हैं, वो हैं 6-7 साल पहले के, और सारी चीजें डिस्क्लोज हैं, पब्लिक डोमेन में अवेलेबल हैं, स्टेक होल्डर्स को बताया गया, रेगुलेटर्स को पता है, बैंक्स को पता है जिन्होंने लेंड किया है उनको पता है कि शेयर प्लेजिंग होती है। It's it's a technique which is just like short selling, it's available. अब उसमें कितनी थिन लाइन ऑफ डिफरेंस है वो तो Hindenburg ज्यादा बता सकते हैं कि क्या एथिकल है और क्या अनएथिकल है। Hindenburg मुझे लगता है इस रिपोर्ट, इस research report के बाद खुद को एक्सपोज ज्यादा कर रहे हैं, Adani Group को कम। क्या आपको ऐसा लग रहा है? और Adani Group अपने रिस्पॉन्स में यह भी बोलते हैं कि जो प्लेजिंग ऑफ शेयर्स है ये करीबन 3 सालों में 70% से 90% होती थी इनकी कंपनीज में, अब वो कम होके 10 से 20% रह गई है इन 3 सालों में, जिसका साफ मतलब है कि pledging of shares was their strategy, but now they are equipped, all the companies, all 7 companies are equipped to manage their projects on their own. और अगर मैं अपना काउंटर दूं तो अमेजॉन का काउंटर दूंगा। अमेजॉन का विनिंग मॉडल है, एक विनिंग लूप है अमेजॉन का। वो क्या करते हैं कि उनके प्लेटफॉर्म पे आपके पास सेलर्स भी हैं, मतलब आपके पास वैरायटी है, तो जब वैरायटी होती है तो वहां ज़्यादा प्रोडक्ट्स होंगे, ज़्यादा रेट कंपटीशन होगा, इसकी वजह से ज़्यादा कंपटीशन की वजह से ज़्यादा अच्छा रेट मिलेगा कस्टमर को और ज़्यादा कस्टमर आएंगे, ज़्यादा कस्टमर आएंगे तो ज़्यादा सेलर्स आएंगे, ज़्यादा सेलर्स आएंगे तो फिर से कंपटीशन होगा। तो this is a winning loop and the same winning loop exist in debt strategy of Adani group, by which they're using the share pledging model by getting big tenders in all the seven areas where their seven companies operate under, and they're able to beg bigger projects. और जब बड़े प्रोजेक्ट्स क्रैक करते हैं, वो जब फंडिंग रेज कर पाते हैं, बड़े प्रोजेक्ट्स क्रैक कर पाते हैं, तो उससे क्या होता है, मीडिया में हाइप होता है। मीडिया में हाइप होता है तो लोग जो इन्वेस्टर्स होते हैं उनको अच्छा लगता है, वो तो वो और स्टॉक खरीदते हैं, तो स्टॉक बढ़ता है, प्राइसेस बढ़ते हैं। तो this is kind of a winning loop which Adani group cracked at a point of time. But now अगर आप देख रहे हैं कि जो उनका डेट स्ट्रैटेजी है वो चेंज होता जा रहा है और जो डेट का ग्रोथ है वो कम हो गया है और जो प्रॉफिट का रेट है वो बढ़ गया, which is two x. Okay, this is the real decode. ये है सच Hindenburg की रिपोर्ट का। उसमें जो कमियां हैं, उसमें जो हाइप है, उसमें जो एग्जैजरेशन है, उसमें जो एजम्पशंस हैं, उसमें जो टेक्निकल इश्यूज हैं, जो अडानी का रिस्पॉन्स है जिसकी कोई बात नहीं कर रहा। जो Hindenburg का ट्विटर हैंडल है वो कहता है कि Adani Group ने कोई भी रिप्लाई नहीं किया। पर इस समाज में, social media में पैनिक कैसे क्रिएट करना है, हिस्टीरिया कैसे क्रिएट करना है, वो Hindenburg अच्छे ढंग से जानता है। और उनका सिंगल मोटो है प्रॉफिट बनाना, जिसके तहत ये कॉन्स्पिरेसी प्लांट हो रही है। और अब मैं आता हूं उस कॉन्स्पिरेसी पे जो कि मुझे लगता है this is a conspiracy theory, but मैं वो आपको देना चाहता हूं। यूक्रेन रशिया वॉर के क्राइसिस में इंडिया का न्यूट्रल स्टैंड था, जहां यूरोप को तगड़ा चमाटा लगा, यूएस को भी तगड़ा चमाटा लगा। अगले साल इलेक्शंस भी हैं और ये जो टर्न ऑफ इवेंट्स हैं, ये जो लूप क्रिएट हो रहा है, this is again a loop where there is a sequence of events which are happening. और ये जो पैटर्न है कुछ हिंट कर रहा है। वो क्या हिंट कर रहा है कि इकोनॉमिकल पावर बनता जा रहा है इंडिया। इंडिया का होल्ड बहुत स्ट्रांग हो गया, चाहे वो जियोपॉलिटिक्स हो चाहे इकोनॉमी हो। जो इंडिया में जो मेजोरिटी है उसको तोड़ना बड़ा ईजी हुआ करता था, पर अब वो नहीं है। तो ये जो खतरा है और कंट्रीज को, and all the documentaries of BBCs of the world and all the reports of Hindenburgs of the world are showing that kind of a pattern as well. तो अगर आप इस पैटर्न को समझ रहे हैं तो this is my conspiracy theory and I want कि आप जितने भी लोग हैं जो ये वीडियो को देख रहे हैं, जो जो रैशनल है उसको सर्च करें। Don't be a WhatsApp marketer. कोई न्यूज आई उसको फॉरवर्ड नहीं करना है, कोई सच बोल रहा है कोई झूठ बोल रहा है उसको नहीं समझना है। जो मैं बोल रहा हूं उसको भी जाके रिसर्च करो, उस बारे में क्वेश्चंस पूछो, तहकीकात करो, और फिर अगर आपको इन बातों में, इन रैशनल में, इन काउंटर्स में थोड़ा भी वजन दिखता है तो please change your beliefs, change your questions, change your engagement, change your forward schemes. Share this video, ask the relevant questions to Hindenburg. और प्लीज इस वीडियो को जितना शेयर कर सकते हैं करें। ट्विटर पे Hindenburg's ethic exposed, Hindenburg hype exposed करके ट्रेंड जरूर होना चाहिए, क्योंकि मेरा रिसर्च, मेरा रैशनल, मेरा डिकोड यही कहता है कि Hindenburg यहां प्रॉफिट कमाने के लिए हाइप क्रिएट कर रहा है, एग्जैजरेट कर रहा है। गाइज, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो मैं चाहता हूं कि आप इस वीडियो को शेयर भी करें, और साथ साथ अगर आप इस चैनल को सपोर्ट करना चाहते हैं तो प्लीज़ हमारी चैनल मेंबरशिप ज्वाइन करें। अगर आप चैनल मेंबरशिप ज्वाइन करेंगे तो हमें मोटिवेशन मिलेगा और हमें साहस मिलेगा कि ऐसे ही कंटेंट को हम प्रोड्यूस करें और आपके सामने लेकर आएं। और उसके बदले में एंजॉय करिए कुछ अमेजिंग perks, जैसे कि मेंबर ओनली लाइव स्ट्रीम, जिसकी अपडेट कम्युनिटी पोस्ट में हो जाएगी। इसके बारे में और जान सकते हैं, लिंक नीचे है। तो गाइज, अगर आप नहीं जुड़े हैं अभी तक तो इस चैनल से जुड़े रहिए। कैसे जुड़ेंगे? सब्सक्राइब करके और घंटा दबा के। घंटा दबाएंगे तो ऑल नोटिफिकेशंस को चेक करना मत भूलना, जिससे जब भी मेरा एक नया वीडियो आए तो आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए। क्योंकि मैं यहां आता रहूंगा, ऐसे डिकोड्स लाता रहूंगा, क्योंकि ये है peepoye, मैं हूं आकाश और ab kuch nahi chupega।